कि हलो स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग टू अफ्यू सुडेंट्स हम लोग क्यापिटल बस्तिंग का चैप्टर पढ़ रहे हैं और क्यापिटल बस्तिंग के चैप्टर में हमने पिछले टर्ण पे पेड़ा का एक अंस इक्वल कैशिंफलो का क्योशन किया था है आज मैं आपको अन इक्वल कैशिंफलो का क्योशन करवाने वाला हूं वही प्योशन है और हम उस क्योशन में ए आरार अवरेज लिट अपर एंपीवी नेट प्रेजिट वैल्यू मेथर्ट और प्वीए प्रेजेंट वैल्यू इंडेक्स निकाले ही है आप देखें आपक आपको इनिशिल पोस्ट 80,000 है और आपका जो कैश इंदो है वो फर्स्ट फाइफ इयर्स यानि पहले पांच साल कि फोर्टी थाउसेंट पर इयर आपको दिया हुआ है उसके बाद सिक्स सेवन एट नाइन और तेन इयर में आपको सिक्स्टी ट्वेंटी थर्टी ट्वेंटी और एट थाउसेंट के शीज़ों आपको दिया हुआ है देखे स्टूनेंट्स कापिटल बस्टिंग में जो में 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 होते हैं चाहा है पेबैक प्रियर मैंटड आपरेस रेंट आफ रिटर्न मैंटड इस हैं चुटे रूप में एबर अरा गयते हैं नेक प्रिजेंट वेल्यू मेंटड एंपीवी और इंटरेशन रेट आफ रेटर्न मैथड आई आर आख रिक है तो है कैसफ न्पल्ट का मतलब को कर लिए ए और आर के लिए होता है इंकम आफ्टर टैक्स एंड आफ्टर डाम मेंशियंशन इंकम आफ एफटर्स में हम कैश लेते हैं इंकम आफटर टेक्स भीफोर डैप्रिश्येशन वैसे यह सारे जो जो कैश इंप्रोग कैसे निकालेंगे एन पीवी आई आरा सब के यह आपके पास मैं आपके फ्वारमूले गृुप में interest would चुका हूं लिखे वे आपके पास में आप उनमें देखें उनको पढ़ें देखिए इस सवाल में ने तो डैक्स की सूचना है हमें के बदे दिया केश इंपलो कहीं पर लिखा हुआ है तो आप क्या मानेंगे कि केश इंपलो का मतलब क्या होता है सब्सक्राइब और चाहिए के लिए हमें चाहिए इनकम आफ्टर टेक्स एंड आफ्टर टेप्रेसियेशन है कि जब आपको कोई संख्या विफोर के तो उसे हम आप्टर में बदलते हैं उसके लिए में क्या करना है माइनस करना पढ़ेगा ठीक है डीप्रीश है जब माइनस करतेंगे तो वह बिफोर का बन जाएगा आफटर बन जाएगा और उसके बाद ए आर आर का फॉर्मूला लगा के हम लोग निकाल देंगे तो सुदेंट्स आईए इस सवाल को सौल करते हैं तो सबसे पहले आपको क्या आप करना है सबसे पहले आपको एक वाल बनाना है इस इस इतने हैं इस पूरे 10 लाइन से उपर से नीचे आप 10 लगेजिए वाट टू थी फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन अगरे अब लोगों ने रस साल लेए उसके बाद यहां पर आपको जो प्रेश इंफ्लोड दिया हुआ है यह है कैश इंफ्लोड और गैश इंफ्लोड को मैं वोग जा रहा सकते हैं इंकम आफ्टर पैस एंड बिपोर यह मैंने शॉइंग है कि यहां आप है अब आप की अब हमें जो करेशों के लिए हूए हूए व्हथा हुए को चौदा हजार हो एक साल का चौदा चौदा हम चौदा हाँार दूदा एक तो हुआ प्र वह उसके बाद में दिया में प्रम इंस रहा है है साध्य मेरे सब्सक्राइब देशार वे फिर आठ्वे सांदेर थिस अजार कि नौभे सांदेश्य अजार कि और टेंग्धी में एक एधित आठजार तो ये cash inflow ने लिग लिए कि cash inflow क्या है ये है income after tax before depreciation और हमें क्या चाहिए हमें चाहिए income after tax and after depreciation तो after tax तो है depreciation before है और depreciation के before को after करने लिए हम क्या करेंगे हम इन सारे cash inflow में से depreciation को minus कर देगे कि आप्रिशेशन को माइनस करने के बाद में जो इंकम आएगी वह आएगी इंकम आफ्टर टेक्स एंड आफ्टर डैप्रिशेशन ओके तो अब हम यहां पर लिखते हैं फ़र्ड कॉलम में डैप्रिशेश्ट का फॉर्मूला क्या होता है इनीशियल कोस्ट माइनस स्क्रेप स्क्रेप वैल्यू अपॉन एस्टिमेटिब लाइफ तो देखिए सवाल में स्क्रेप वैल्यू की कोई इंफॉर्मेशन है नहीं इनीशियल कोस्ट प्रारभ्विक लागत हमें सवाल की दीवी है एटी थाउजन असी हजार और लाइफ दस साल है हमने दस साल की कैशिन को ल प्राइफ तो एं थाउजन एं थाउजन एं थाउजन आगार यह बनाना इंकम आफटर है और कर देशन कर देंगे तो हमारी को आफटर टैक्स और आपटर देशन कर देगे तो आपक साल को इसकी जो कैश्य विए एक जोड़ा चौदा जार चौदा में से 8000 अब गटाओंगे चैनल बचेटी तो उपर से पहले पांच साल तक आप 6,000 वे लिखेगे तो 6,000, 6,000, 6,000, 6,000 और ये 6,000, 1, 2, 3, 5 पांच सालों का ब्या को से गटाने के पांच से उसके बाद देखिए इतना है 16,000, 16 में से 8,000 बच जाएंगे पर 20 में से 8,000 बच जाएंगे तो 20,000 बच जाएंगे थि के पीस में से 8 वे तो 12,000 बच जाएंगे और फिर 8,000 में से 8,000 गटाट किश सी निगे ने कम आकपके आघए इंकम आफ्टर टैक्स and after वैटी स्केशिए झुकिनर जब हमें ए आरर निकालना होता है तो यहां पर यह इंकम आफ्टर टैक्स एंड आफ्टर टैक्स तो आ गया लेगी जब कैश इंफ्लो अनिक्वल होता है तो हमें उसका एवरेज भी स्कुरेट्स निकालना पड़ता है तो यह आफ्टर टैक्स की जो इंकम है हम इस सब करेंगे और टोटल करने बाहरें इसको डिवाइड गरेंगे हम लोग 10 से तो आपका जो एबरेज जो है इंकम आफ्टर टैक्स आपकेशन आजाएं अब हम इसके टोटल करते हैं तो टोटल में आप देखिए और आट अरट अरट इस और बारा पचास तक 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 दस बायासी और वो चौड़ासी तो इसका एवरेज निकालने के लिए हमने क्या किया आपने यापने लिखा आ अरगधिए जली और इसमें आपने अजला गया आई नाउन चार्स क्या आया थिए अरट आपगशास हो आया है एनबल अफ्रेंज इंकम आफ्टर टैक्स एंड डाप्रिशाइशन या आफ्टरटेक्स आफ्रड़क्स एक यह आग्या है उसके बाद में हमें एमडरेज इंवेस्टमेंट और जाए है तो हम यहां पर इंवेस्टमेंट इंवेस्टमेंट इस पाइब जी आए इनिशल पोस्ट प्लस स्क्रेब वैल्यू और पाउन तू यह फॉर्मूला है एबरेज इवेस्टमेंट का तो इनीशल पोष्ट इतनी है 80,000 स्क्रेब वैल्यू सवाल में दी नहीं है तो 80,000 अपाउन टू असी हजार बटा दो अगार का फॉर्मूला लिखेंगे और फिर एपाउन तो अब एब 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 इंटम आप्टर टेक्स एंड डेक्षिएशं अपॉन अब्रेश इन्वेस्टमेंट और इंकुद हंटरह यह हमला फॉर्मूल खेंगे अब अभी अब एबएब एब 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 एबस एब्एपक्टर टेक्स अप्र टेक्शन जो है वह निकाला था आठ हजार चाहर सो और एबरेज इंट आपका था फुट्टी हाउजंड और इंटू है तो अब हम इसको सॉल्ट कर लेते हैं यह गए किया यह 21 परसंट 21 परसंट जो है यह आपका जो ए आरर है यह आजाएगा क्योंकि 8400 बटे 40,000 और मल्टिप्लाई आप 100 परसंट नहीं तो 21 परसंट आए यह आपका ए आरर आपके उसके बाद हमें क्या निकालना है MPV यानि Net Present Value और Net Present Value के लिए कैश इंट लोगा मतलब क्या होता है income after tax before depreciation यानि केवल ARR के लिए हमें after tax और after depreciation चाहिए यह बाकी capital bursting कोई भी method है हमें कुछ भी निकालना है सब में after tax before depreciation तो हमें जब हम MPV निकालेंगे तो हमें depreciation को माइनस करने की ज़रूद नहीं तो हम depreciation और इस कॉलम को मिटा देते हैं तो यह depreciation की कॉलम को मिटा दिया कि अब हम आगे बढ़ते हैं देखिए सवाल में आपको क्यापिटल की रेट दी है 10% यानि पुंजी लागत की जो दर है उद्दस पर्तिशन है आप अपनी financial management की जो book है उसमें आप देखेंगे कि आपको examples के बाद या आपकी book के सबसे last page पे एन वर्स की जो टेबल है तो दो टेबल भी नहीं है तो आप इसे calculator पर निकाल सकते हैं देखिए कैसे निकालेंगे मैं आपको बताता हूं आप निकालेंगे आप जब divided by 110 100 भाग 110 और multiply का निशान आप दबाएंगे जब आप multiply का निशान दबाएंगे तो देखिए 0.909 आएगा फिर आप is equal to गा यानि पहले साल की जो rate है वो 0.909 है फिर आप is equal to दबाएंगे तो आपकी जो rate है वो कितनी आएगी 0.826 0.826 के बाद फिर is equal to दबाएंगे 0.751 फिर is equal to दबाएंगे 0.683 फिर is equal to दबाएंगे तो आप देखिए पांचने साल की आपके calculator पे आ रहा है 0.6209 है तो students यह 9 है तो अगली संख्या यदि 5 यह 5 से ज़ादा आती है तो आप नीचे वाली संख्या को आगे वाली संख्य है यह 5 से ज़ादा होता है तो आप उसको 0.621 कर दीजिए 0.621 फिर आप equal to दबाएंगे 0.513 इस तरह से आप equal to दबाते चलिए 10 साल की जो रेट है वो आजाए ठीक है और आपके पास में कुरूब में टेवल अभी मौझूद है और टेवल में से देखे लिख सकते हैं को निकते हैं मैं रेट लिख रहा हूं आपन यहां पर लिखेंगे डिस्काउंट रेट जो है वो 10 परसेंट है हमने 10 परसेंट की रेट लिख दी 0.909, 0.826, 0.751, 0.693, 0.629, 0.513, फिर अपका है 0.464 के बार 0.564 के बार लुद पर चुर फिर 0.569 के बार 0.513 उसके बार में 0.464 और आगे जो भी वाली जो संख्या है वो 5 आ रही है तो आप उसको 466 की बजाए 467 करती है ओके आगे वाली जो आपकी रेट है वो 0.424 है और आपकी जो लास्ट वाली की रेट है वो 0.86 है अब आपको क्या करना है आपको निकालनी है present value और present value कैसे निकालते हैं कैसे निक्लोज तो रेट और डिसकाउंट से multiply जब करते हैं तो present value आगाती है तो जो आपका फोर्ट वोलम है तो आप बनाए प्रेजेंट गरना है present value और फिर आपको क्या करना है इसका चोप्तर भी करना है तो अब आप इन समयाओं तो आपस में आपको क्या करना है multiply करना है यह पहले साल आजाएगा आपका 14000 को पॉइंट 909 से multiply करें वारा हजार 726 ग्यारा हजार 564 फिर multiply किया दस हजार 514 फिर multiply करेंगे 9562 फिर multiply करेंगे 8694 फिर multiply करेंगे 9024 नो हजार 24 और फिर पॉइंट 513 को करिए 20 जाज से दस हजार 260 आजाएगा फिर पॉइंट 466 को तीस जाज से करिए 14000 बसा जाएगा फिर आप multiply करेंगे आज़ार 480 फिर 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 सबसे लास्ट में आज़ार कोईंट 386 से मिल्टिप्राइब करोगे तो 30 अब देखेंगे कैश इंप्लोग को हमने बढ़निप्राई किया रेट आउड इसकाउंट से ये कैश इंप्लोग आ गया जब प्रेजेंट गर्यों और यह कैश इंप्लोग अन इकोल होता है जब लोग यह वाली वेट काम में लें यदि कैश इंप्लोग एकोल है आपको आगे इकोल के भी सवाल करूंगा तब हमको टेबल सेकंड की जो रेट है उसको काम में लेका तो यहां पर आप प्रेजिट पैलों का टोटल करेंगे और यहां पर अब लिए निया है तोटल प्रेजन के लिए तो आप जब इसने टोटल करेंगे तो इसके टोटल आएगा सब्याद के हगा नौसोट माइज नहीं पर लिखांगा सब्यार्ट में आगजान हगा है टोटल प्रजेंट चाहिए प्या इसका है हमें माईनस करना है इनिशियल पोस्ट, वाड़ी कितनी है, एक परaprès पूसदम, 117,122 मेंसे 8,000 को सब्सक्राइब आपता क्राइब है, ये आपको आघरी ays और इने लेलु औरbayर, 17,190, और स sufficient जार बैल्ट मेंसे 1,iativa लेलो करना है तो आपकी net present value आई अब इसके बाद हमें क्या निकालना है पी वी आई मतलब present value index बहुत इजी है इसमें हमें minus किया है उसमें हम divide कर देए ओके तो आप लिखिए पी ली आई पी वी आई प्रिजेंट वैल्यू इस आप आई मतलब सक्ट्यानने हजार नाग्सों आई बटे हर सी हजार कि वन पॉइंट तो इंचे लंब लिख गोड़ अपर अब्सक्राइब तो श्युआ है का ठीक है अब आपको एक बात रहात में रखना है आपको किसी को पुशन में नेट प्रेजिट वैलू और पीवीए पूछता है और उसमें आप से पूछता है कि आप नेट प्रेजिट वैलू के अगर भावे पताईए की प्रोजेक्ट शुल्ट वी असेप्टेट और करना है और यदि हमारी net present value positive आईगी तो present value index एक या एक से जहना है ओके और यदि हमारी net present value minus में आ रही है तो आपकी जो present value index है ये एक से कम आईगी ओके तो students इस question में हमने net present value और present value index और एक इनों चीज़ हम निकाल चुके हैं payback period भी मैं आपको इसमें बता चुका हूँ नेक्स टंड में मैं आपको आई आर आ इंटर्न डी टॉफ रिटन के और questions करूंगा ठीक है ओके तो मेरा आपस ये निवेजन है आपके पास में capital bursting के जो methods हैं सबके formula आपके पास में हैं तो आप formula करपा करके copy में तो आपने लिख ले होंगे क्योंकि आप लोगों के मेरे प तो उससे आप पूछिए और सारे formula जब आप सवाल लिखा लेंगे तो आपके अपने आपके लिए होंगे तो students आज के वीडियो में इतना ही thank you very much good bye take care